Welcome to the logical knowledge YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे cricketers इतनी पेस और फास्ट बॉल को इतनी आसानी से catch कर लेते हैं। इसके पीछे का ठोस numerical, इसके पीछे का ठोस रीज़न आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा। तो बिना किसी देरी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चलिए शुरू करते हैं।
इस कंडीशन में हमें फोर्स का फॉर्मूला लगाना होगा। फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है? फोर्स का फॉर्मूला होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है final minus initial velocity upon time, v minus u upon t, v minus u upon t. अगर हम फोर्स को टाइम के साथ रिलेट करेंगे, फोर्स को टाइम के साथ रिलेट करेंगे तो जो फोर्स है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा टाइम के। Force is inversely proportional to the time. मतलब जब टाइम बढ़ेगा तो फोर्स घटेगा, जब टाइम बढ़ेगा तो फोर्स घटेगा, और जब टाइम घटेगा तो फोर्स बढ़ेगा। यही होता है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल का मतलब, जब टाइम बढ़ेगा तो फोर्स घटेगा। तो चलिए देखते हैं दोनों कंडीशन को। जब क्रिकेटर, पहला क्रिकेटर जब अपना फ्लैट हैंड से कम टाइम लगाकर बॉल पकड़ता है और दूसरा क्रिकेटर ज़्यादा टाइम लगाकर हाथ नीचे लाकर बॉल पकड़ता है। पहले कंडीशन और दूसरे कंडीशन में फ़र्क क्या होगा? पहले कंडीशन में जो वेलोसिटी है, वेलोसिटी सेम होगा, दूसरे कंडीशन का भी वेलोसिटी सेम होगा। क्यों? क्योंकि दोनों बॉल का स्पीड सेम है, दोनों बॉल का मास भी सेम है, मास दोनों बॉल का सेम है, तो दोनों कंडीशन में वेलोसिटी और मास सेम है। तो फ़र्क कहाँ पर है? फ़र्क है टाइम में और पोजीशन में। टाइम में कैसे फ़र्क है? आप लोगों को मैंने अभी बताया कि जो फोर्स है इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है टाइम के, मतलब जब टाइम घटेगा तो फोर्स बढ़ेगा, जब टाइम बढ़ेगा तो फोर्स घटेगा। वैसा ही पहले कंडीशन में जब पहला क्रिकेटर अपने हाथ से catch पकड़ता है तो टाइम घट रहा है, फोर्स बढ़ रहा है, और दूसरा क्रिकेटर जब टाइम ज़्यादा लगाकर catch पकड़ रहा है तो फोर्स घट रहा है, जिससे कि उसको कंफर्टेबल फील हो रहा है catch पकड़ने में। तो आप लोगों ने समझा कि कैसे उस क्रिकेटर को टाइम कम लग रहा है और उस क्रिकेटर को टाइम ज़्यादा लग रहा है वही बॉल पकड़ने में, लेकिन सिर्फ और सिर्फ टाइम का फ़र्क है। टाइम ज़्यादा हुआ तो फोर्स घट रहा है और जब टाइम कम हुआ तो फोर्स ज़्यादा लग रहा है। वही था इस वीडियो में, और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट कीजिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना। बाय।